Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, विद्यालय आवंटन उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती तृतीय चयन सूची। जी हाँ दोस्तों, इंतजार खत्म हो गया है। उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती जो कि उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो परिषदीय विद्यालय है वहाँ पे सहायक शिक्षकों की भर्ती हुई और अब तृतीय चयन में जो छः हज़ार छः सौ छियानवे शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं उनका इंतज़ार दोस्तों खत्म हो गया है, क्योंकि सत्रह और अट्ठारह नवंबर के मध्य विद्यालय आवंटन का कार्य दोस्तों शुरू हो जाएगा। शुरू में दिव्यांग महिला, दिव्यांग पुरुष और अंत में समस्त पुरुष जो अभ्यर्थी हैं उनको विद्यालय आवंटित होगा। आते हैं, देखते हैं कि करंट लेटेस्ट अपडेट्स दोस्तों क्या है और उसी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली दोस्तों विद्यालय आवंटित होना है और आपको दोस्तों क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है। दोस्तों ये पत्र जारी हुआ है। पत्र के जो प्रेषक हैं वो सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज हैं। सेवा में समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश, पत्रांक बेसिक शिक्षा परिषद two seven double two seven dash two seven five four eight oblique two zero two one dash two two दिनांक पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस का दोस्तों पत्र है। विषय उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत तृतीय चरण की काउंसलिंग में आहार पाए जाने के उपरांत नवनियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं के विद्यालय आवंटन के संबंध में महोदय कृपया उपर्युक्त विषयक शासनादेश संख्या चार सौ छप्पन ऑब्लिक अड़सठ dash five dash two zero two one dash seventeen oblique two zero two zero दिनांक सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके अनुपालन में इस कार्यालय के पत्र संख्या बेसिक शिक्षा परिषद one zero triple seven dash one one zero two two oblique two zero two one dash two two दिनांक छब्बीस जून दो हज़ार इक्कीस द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में एनआईसी द्वारा उपलब्ध कराई गई चयन सूची के आधार पर उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत तृतीय चरण की काउंसलिंग में आहार पाए जाने के उपरांत नवनियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं के विद्यालय आवंटन हेतु सूची उपलब्ध कराई गई थी। उक्त नवनियुक्त अध्यापकों के संबंध में शासनादेश संख्या पचहत्तर ऑब्लिक अड़सठ dash five dash two zero two one dash seventeen oblique two zero two zero दिनांक इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में दिए गए निर्देशानुसार विद्यालय आवंटन की कार्यवाही एनआईसी द्वारा विकसित software website UP basic edu Parishad dot G O V dot I N के माध्यम से संपादित की जानी है, जिस हेतु इस कार्यालय के पत्र संख्या बेसिक शिक्षा परिषद oblique two six one six two dash two six two four zero oblique two zero two one dash two two दिनांक आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में आप द्वारा उक्त नवनियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं के डाटा को ऑनलाइन सत्यापन की कार्रवाई की गई है।
तत्क्रम में उक्त नवनियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं के विद्यालय आवंटन की कार्यवाही निम्नवत की जाएगी। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया, विद्यालय आवंटन की कार्यवाही शासनादेश संख्या पचहत्तर आब्लिक अड़सठ dash five dash two zero two one dash seventeen oblique two zero two zero दिनांक इक्कीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में दिए गए निर्देशानुसार दिनांक सत्रह नवंबर 2021 से 18 नवंबर 2021 के मध्य। दोस्तों ये डेट है, आप बिल्कुल डेट देख सकते हैं। दोस्तों डेट क्या है आपके सामने, ये डेट आपके सामने दोस्तों है 17 नवंबर 2021 से 18 नवंबर 2021 के बीच किया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है कि विद्यालय आवंटन का समस्त कार्यवाही एनआईसी द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर के माध्यम से ऑनलाइन की जाएगी। जनपद में आवंटित अभ्यर्थियों की संख्या के सापेक्ष पाँच अतिरिक्त रिक्तियों को जोड़ते हुए विकल्प प्राप्त करने हेतु रिक्तियाँ प्रदर्शित की जाएँगी। अब यहाँ पे जनपद में आवंटित अभ्यर्थियों की संख्या, जो भी अभ्यर्थियों की संख्या रहेगी उससे पाँच और वैकेंसी यानी उससे पाँच और अभ्यर्थी जोड़ दिए जाएँगे। पंचानबे की अगर संख्या है तो पाँच जुड़ जाएँगे, यानी सौ की पूरी की पूरी संख्या आएगी, पूरी की पूरी सूची आएगी। पाँच अतिरिक्त रिक्तियों को जोड़ते हुए विकल्प प्राप्त करने हेतु रिक्तियाँ प्रदर्शित की जाएँगी। इस हेतु सर्वप्रथम शिक्षक विहीन विद्यालय, एकल शिक्षक विद्यालय, दो शिक्षक की रिक्तियों को सम्मिलित किया जाएगा। तत्पश्चात यदि अन्य रिक्तियों की आवश्यकता होगी तो उसमें तीन शिक्षक वाले उन विद्यालयों की रिक्तियों को सम्मिलित किया जाएगा जिसका छात्र अध्यापक अनुपात सर्वाधिक है, तथा समस्त रिक्तियाँ एक साथ प्रदर्शित की जाएँगी। विद्यालय आवंटन की कार्यवाही अध्यापक तैनाती नियमावली 2008 अद्यतन संशोधित के अनुसार प्रथमता दिव्यांग महिला, फिर दिव्यांग पुरुष अभ्यर्थी, फिर उसके बाद महिला अभ्यर्थी और अंत में पुरुष अध्यापकों से ऑनलाइन विकल्प प्राप्त करते हुए विद्यालय आवंटन की कार्रवाई की जाएगी। अध्यापकों की सूची निम्नवत तैयार की जाएगी। सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर दिव्यांग महिला की अवरोही सूची, अवरोही में सूची तैयार की जाएगी। सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर दिव्यांग पुरुष की अवरोही सूची तैयार की जाएगी। अवरोही का मतलब सबसे जिसका नंबर ज़्यादा है मेरिट में, फिर उसके बाद उसका कम, उससे कम जिसका है उससे कम, और सबसे कम जिसका है। तो सबसे नंबर जिसका ज़्यादा रहेगा वो टॉप पे रहेगा और जिसका कम रहेगा वो बॉटम पे रहेगा। अवरोही का यही है दोस्तों कि ज़्यादा से कम की ओर। ऐसे ही पहले जिसकी दिव्यांग महिला में मेरिट हाई रहेगी उससे बुलाया जाएगा और उनकी पहले विद्यालय आवंटन हो जाएगा महिलाओं का। फिर दिव्यांग पुरुष का सबसे टॉप मेरिट से लेके फिर कम मेरिट की ओर। इस सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर महिला अध्यापकों को भी जिनकी टॉप मेरिट रहेगी उस क्रम में बुलाया जाएगा। सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर पुरुष अध्यापकों की अवरोही क्रम में सूची तैयार की जाएगी। नियुक्त दिव्यांग अध्यापक अध्यापिकाओं के अतिरिक्त विशेष आरक्षण का लाभ प्राप्त कर नियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं को उनके गुणांक के आधार पर उनसे संबंधित सूची में रखा जाएगा। सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में गुणवत्ता अंक समान होने की दशा में अधिक आयु अर्थात जिनकी जन्मतिथि पहले होगी के अध्यापक अध्यापिकाओं को अवरोही क्रम में तैयार सूची में ऊपर रखा जाएगा। जन्मतिथि समान होने की दशा में अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर के क्रम में अध्यापक अध्यापिकाओं को सूची में ऊपर रखा जाएगा। विद्यालयों की सूची तैयार करना। विद्यालयों का चिन्हांकन मानव संपदा पोर्टल पर उपलब्ध 30 सितंबर 2020। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या है, स्कूल जो चिन्हित हुए हैं वो 30 सितंबर 2020 का दोस्तों डाटा है। बिल्कुल इस चक्कर में आप ना रहिएगा कि डाटा अपडेट हुआ है। इस बीच में छात्र संख्या भी बढ़ी है, विद्यालयों में छात्र संख्या बढ़ी है वाकई, तो लेकिन उसे अपडेट नहीं किया गया है। ये डाटा पुराना है, ये डाटा आपका एक वर्ष पुराना है। 30 सितंबर 2020 का जो डाटा है, जो विद्यालय है, वही खुलेंगे। एक वर्ष बीत गया है, विद्यालयों में छात्र नामांकन अधिक हुआ है और काफ़ी हद तक जो है विद्यालयों में शिक्षकों की ज़रूरत भी है, लेकिन वो डाटा बिल्कुल नहीं ओपन होगा। ये विद्यालय का जो डाटा ओपन होगा वो 30 सितंबर 2020 का ही डाटा होगा। तो उसके लिए आप तैयार हों, क्योंकि 30 सितंबर 2020 का जो डाटा है उसी आधार पे, उसी डाटा के आधार पे विद्यालय खुलेंगे। अध्यापक एवं छात्र संख्या जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्यापित है के अनुसार विद्यालयवार वैकेंसी मैट्रिक्स तैयार की जाएगी। विद्यालय में रिक्त पदों की गणना में कार्यरत शिक्षा मित्र एवं अनुदेशकों को दोस्तों नहीं जोड़ा जाएगा। सर्वप्रथम शिक्षक विहीन विद्यालय की सूची सर्वाधिक छात्र अध्यापक अनुपात के आधार पर अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी। एकल शिक्षक वाले विद्यालय की सूची सर्वाधिक छात्र अध्यापक अनुपात के आधार पर अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी। दो शिक्षक वाले विद्यालय की सूची सर्वाधिक छात्र अध्यापक अनुपात के अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे बात हो रही कि छात्र अध्यापक अनुपात समान होने की दशा में अंग्रेजी वर्णमाला के अवरोही क्रम में सूची तैयार की जाएगी। विद्यालय आवंटन की कार्रवाई ग्रामीण क्षेत्र में अवस्थित विद्यालय में ही किया जाएगा। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी यह सुनिश्चित करें किसी भी नगर क्षेत्र में अवस्थित विद्यालय में अध्यापक अध्यापिकाओं को विद्यालय आवंटित न होने पाए। कंपोजिट विद्यालय में कक्षा एक से पाँच तक में ही ग्रामीण क्षेत्र में विद्यालय में आवंटन की कार्रवाई की जाएगी। विद्यालय आवंटन प्रक्रिया के तकनीकी चरण, समस्त विद्यालयों की सूची जिस कक्ष में अध्यापक अध्यापिका बैठेंगे के बाहर तथा प्रांगण में चस्पा किया जाएगा। प्रोजेक्टर के माध्यम से समस्त विद्यालयों की सूची स्क्रीन पर प्रदर्शित की जाएगी। ऑनलाइन विकल्प के आधार पर संबंधित अध्यापक को आवंटित विद्यालय के आदेश तत्काल प्राप्त कराया जाएगा। विद्यालय आवंटन के बाद आवंटित विद्यालय में रिक्ति कम की जाएगी तथा विद्यालय में रिक्ति समाप्त होने के पश्चात उस विद्यालय का नाम हटा दिया जाएगा। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया में सर्वप्रथम दिव्यांग महिला को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन किया जाएगा। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया में दिव्यांग पुरुष को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन किया जाएगा। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया में महिला अध्यापिकाओं को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन किया जाएगा और अंत में विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया में पुरुष अध्यापक को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन किया जाएगा। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा दिव्यांग एवं महिला अध्यापिकाओं एवं पुरुष अध्यापकों अध्यापकों से सॉरी विकल्प प्राप्त करने हेतु समय सारणी दिव्यांग महिला, दिव्यांग पुरुष एवं महिला अध्यापिकाओं के लिए तैयार की जाएगी। निर्धारित तिथि एवं निर्धारित समय पर दिव्यांग महिला अध्यापिकाओं, पुरुष अध्यापकों को जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा निर्धारित स्थान पर स्वयं उपस्थित होना होगा। किसी भी दशा में कोई प्रतिस्थानीय अनुमन्य नहीं होगा। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अध्यापक अध्यापिकाओं की गुणांक के आधार पर पंजिका अवरोही क्रम में पहले से तैयार करके रखेंगे या पंजिका दिव्यांग महिला, दिव्यांग पुरुष, महिला अध्यापिकाओं एवं पुरुष अध्यापकों की तैयार की जाएगी, जिसमें अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, रजिस्ट्रेशन क्रमांक, जन्म तिथि एवं उपस्थित होने का समय अंकित किया जाएगा तथा संबंधित अध्यापक अध्यापिकाओं के हस्ताक्षर, दिनांक व समय अंकित कराते हुए कराया जाएगा। दिव्यांग महिला एवं दिव्यांग पुरुष अध्यापक अध्यापिका, महिला अध्यापिका एवं पुरुष अध्यापकों को गुणांक एवं उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन की कार्रवाई की जाएगी तथा अनुपस्थित अध्यापक अध्यापिकाओं को जो समय से उपस्थित नहीं हुए हैं को छोड़ते हुए उनके नीचे के अध्यापक को विद्यालय आवंटन की कार्रवाई की जाएगी। यह समस्त कार्रवाई पंजिका में अंकित उनके गुणांक के अवरोही क्रम के आधार पर अध्यापक अध्यापिकाओं की सूची के क्रम में की जाएगी। यदि कोई अध्यापक अध्यापिका ने पंजिका में अपने हस्ताक्षर किए हैं को विद्यालय आवंटन हेतु अवसर प्रदान किए बिना उससे कम गुणांक वाले अध्यापक अध्यापिका को विद्यालय आवंटन किसी भी दशा में नहीं किया जाएगा। यदि कोई अनुपस्थित दिव्यांग महिला एवं पुरुष अध्यापक, महिला अध्यापिका एवं पुरुष अध्यापक अपने निर्धारित टाइम स्लॉट में अपने क्रम के बाद उपस्थित होते हैं तो उनको विकल्प देने का अवसर निर्धारित टाइम स्लॉट में सबसे बाद में दिया जाएगा। अध्यापक अध्यापिका का नाम पंजिका में अंकित करने के पश्चात उसे एक रसीद दी जाएगी, जिस पर पंजिका का क्रमांक, जिस पर उसका नाम उपस्थित होने का समय एवं दिनांक अंकित किया जाएगा, जिस पर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा नामित अधिकारी के हस्ताक्षर हों। अध्यापक अध्यापिकाओं के बैठने के लिए समुचित व्यवस्था एक साथ की जाएगी। संबंधित अध्यापक अध्यापिका यदि निर्धारित तिथि एवं टाइम स्लॉट पर उपस्थित नहीं होते तो अनुपस्थित अंकित किया जाएगा। विद्यालय आवंटन प्रक्रिया में अनुपस्थित अध्यापकों की सूची तैयार कर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा प्रमाणित कर सुरक्षित रखा जाएगा तथा प्राप्त निर्देशों क्रम में कार्रवाई की जाएगी। विद्यालय में कार्यभार ग्रहण करना, संबंधित अध्यापक अध्यापिका को आवंटित विद्यालय पर दिनांक 25 नवंबर तक अपने तैनाती वाले विद्यालय में योगदान देना अनिवार्य है। दोस्तों, यहाँ पे लास्ट डेट दे, दे दी गई है, 25 नवंबर तक आपको स्कूल चले जाना है, जो नया विद्यालय मिला रहेगा। ये अंतिम तिथि है 25 नवंबर। नवनियुक्त अध्यापकों हेतु मानव संपदा पोर्टल पर E H R M S code बनाया जाएगा तथा उनसे संबंधित समस्त तैनाती विवरण मानव संपदा पोर्टल पर अपडेट किया जाएगा। किसी भी अध्यापक अध्यापिका द्वारा किसी बाह्य प्रभाव का प्रयोग नहीं किया जाएगा। यदि इस प्रकार का प्रकरण संज्ञान में आता है तो यह माना जाएगा कि यह कृत्य उसके द्वारा किया गया है तथा उसके अनुरोध पर विचार नहीं किया जाएगा। संबंधित अध्यापक अध्यापिका के विरुद्ध सेवा नियमावली, कर्मचारी आचरण नियमावली के अंतर्गत कार्रवाई की जाएगी तथा इस आशय की प्रविष्टि उसके सेवा पुस्तिका में की जाएगी। काउंसलिंग एवं विद्यालय आवंटन की कार्रवाई 17 नवंबर 2021 से 18 नवंबर 2021 के मध्य पूर्ण पारदर्शिता एवं शुचितापूर्वक ढंग से कराया जाना है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी अपने स्तर से इस अवधि में समस्त औपचारिकताएं पूर्ण करते हुए समयावधि निर्धारित कर विद्यालय आवंटन प्रक्रिया पूर्ण कराएंगे। उत्तर प्रदेश अध्यापक तैनाती नियमावली 2008 अद्यतन संशोधित 2010 के प्रावधान एवं तद्विषयक निर्गत शासनादेशों के प्रावधान नवनियुक्त अध्यापकों हेतु यथावत लागू होंगे। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा काउंसलिंग स्थल पर भारत सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन के संबंध में निर्गत दिशा निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन किया जाएगा। विद्यालय आवंटन की तिथि को मुख्य चिकित्सा अधिकारी से अनुरोध कर किसी चिकित्सक की उपस्थिति सुनिश्चित कराई जाएगी। विद्यालय आवंटन की तिथि को उपयुक्त पेयजल एवं शौचालय की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। समस्त कार्रवाई पूर्ण पारदर्शिता के साथ जिला अधिकारी के निर्देशन में ऑनलाइन कराई जाएगी। काउंसलिंग एवं विद्यालय आवंटन की कार्रवाई पूर्ण पारदर्शिता एवं शुचितापूर्ण ढंग से कराए जाने हेतु जिला अधिकारी द्वारा किसी वरिष्ठ अधिकारी को नामित कराया जाए, जिनके पर्यवेक्षण में तैनाती समिति द्वारा नियमावली के प्रावधान का पालन करते हुए समस्त कार्रवाई की जाएगी। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए कंट्रोल रूम का गठन किया गया है, जिसके द्वारा समस्त प्रक्रिया का अनुसरण किया जाएगा। यह सुनिश्चित किया जाए इस उपरोक्त सभी आदेशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित किया जाएगा। किसी भी स्तर पर अनियमितता विसंगति संज्ञान में आने पर संपूर्ण उत्तरदायित्व जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी का होगा। अतएव समस्त कार्य शुचितापूर्ण एवं समयबद्ध रूप से तैनाती नियमावली 2008 अद्यतन संशोधित 2010 एवं निर्गत शासनादेश के अनुरूप किया जाएगा। कृपया उपरोक्त अनुसार समस्त कार्रवाई करना कराना सुनिश्चित करें। भवदी श्री प्रताप सिंह बघेल, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद, प्रयागराज। तो दोस्तों, ये पत्र प्रेषित हो गया है और आप देख सकते हैं विशेष सचिव शिक्षा विभाग पाँच बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ को, महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ को, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ को, समस्त जिला अधिकारी उत्तर प्रदेश को, वरिष्ठ तकनीकी निदेशक एनआईसी उत्तर प्रदेश लखनऊ को, प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को, मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक समस्त मंडल उत्तर प्रदेश को और अंत में समस्त वित्त एवं लेखाधिकारी बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश को।
दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट्स आपको कैसा लगा? आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक इसे शेयर करें। लेकिन दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.